गंगो में आजी सलीम साफ और उनकी टीम के लोग आजी नदीम और जो इनके साथी है सबसद उन सब लोगों के जरीए उनके सहयोग से एक रसोई चले ही आ रही है उसमें आकर कुछ सहयोग करने के लिए और यहां का इंतजाम देखने के लिए किस तरिके से इसका संचालन किया जा रहा है मैं हाजिर वहां हूँ और इसी सिलसिले में हम सब लोग यहां पर जमाया है आपस में सला मश्वरा कर रहे हैं और आगे की एक रणनेती भी बना रहे हैं कि अगर यह जो हमारी रसोई है इसको हम 15 तारीख तक और अगर जोरत पड़ती है तो उससे आगे किस तरिके से लेकर इसका चले इस तरह से इसका संचालन करें इसी लिए मेरा यहां पर आना हुआ और मुझे बड़ी खुशी की बाद यहाने के बाद मुझे एहसास हुआ लोगों से मालूम है यह जो गंगो सेवा समीती है इसकी खिदमत का एतराफ सभी गंगों के लोग कर रहे हैं और यह वता रहे हैं किस जोश और करोश के साथ बाइस तारीक से यह लोगों के उन गरीब लोगों को जो मुस्तहिक हैं उन तक या तो राशन की किट या बना हुआ सामान। तैयार खाने का सामान पहुचाने का काम कर रहे हैं तो इसके अलावा भी यह लोग अगर किसी को दवाई की जोरत है उस दवाई को भी जोरत बन को पहुचाने का काम कर रहे हैं अगर कोई बीमार है उसको हॉस्पिटल पहुचना है तो उसको हॉस्पिटल भी पहुचाने क काम कर रहे हैं कुल में लाकर बात है कि ये जो खिदमत कर रहे हैं उस इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं कि जिसकी जो आज करोना वाइरस की वजह से परेशान है और ये जो आप दाई हुए है इससे पूरी दुनिया के लोग मतासिर हैं हमारे हिंदुस्तान का वा मतासिर है हमा सारे जिले का मुतासिर है और जो इस वक्त गंगों में मुतासिर है